हेलो फ्रेंड्स, आज हमने बनाया है लाल चने का निमोना। इसे हमने रात भर भिगो लिया है लाल चने को और उसे अच्छी तरीके से धोकर हम इसे एक सीटी तक पका लेंगे। इसके साथ हम चावल और चोखा बना रहे हैं, इसीलिए इसी में हम आलू भी उबलने के लिए डाल देंगे। साथ में चोखा बनाने के लिए तभी मेरा आलू भी साथ में ही पक जाएगा। चना और आलू हम एक बार में ही पका लेते हैं। अब इसे एक सीटी आने तक हम पका लेंगे। जब तक ये हमारा चना पक रहा है, तब तक हम इधर ये ग्रेवी के लिए हम प्याज और टमाटर कट कर लेते हैं। ये हमने दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं। कुछ प्याज हम पीसेंगे, इसीलिए इसे बड़े बड़े टुकड़ों में हमने काट लिया है। और साथ में लहसुन लहसुन की पाँच छः कलियाँ हरी मिर्च दो हमने लिए हैं। जैसा आपको तीखा खाना है, आप उतना तीखा कर सकते हैं। अगर तीखा नहीं खाते हो तो हरी मिर्च नहीं डालें। कुछ अदरक के टुकड़े और ये प्याज थोड़ा हम बारीक करके काटेंगे क्योंकि इसे हम तेल में फ्राई करेंगे। ये बहुत ही बनकर स्वादिष्ट लगता है। आप लोग इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। दाल चावल खाकर बोर हो गए हों तो इस तरीके का डिश बनाएँ बीच में, बहुत ही अलग डिश हो जाता है और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। आप लोग इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। चावल, निमोना, चोखा, रोटी, इसी किसी भी चीज़ के साथ खाएँ, बहुत ही अच्छा लगता है। अब बनकर बहुत ही स्वादिष्ट, आप लोग इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। अब इसे हम बड़े बड़े टुकड़ों में जो प्याज को हमने काटा था उसे हम हल्का दरदरा पीस लेते हैं। बहुत बारीक नहीं करेंगे, हल्का दरदरा ही पीसते हैं। इधर हमने कढ़ाई गर्म होने के लिए डाल दिया था, तब तक हमारा सरसों का तेल हमने डाला है। ये देखिए हमने तेल भी ज़्यादा नहीं डाला है, थोड़ा ही हमने दो बड़े चम्मच से हमने तेल डाले हैं। अभी हमारा तेल जब तक गर्म हो रहा है तब तक हम फ़ोरन डालते हैं। हमने फ़ोरन में डाला है जीरा, लाल मिर्च और तेज़पत्ता। ये हमारा तेल लग रहा है अच्छे तरीके से गर्म नहीं हुआ था। सरसों का तेल जब भी यूज़ करें तो उसे अच्छे तरीके से गर्म होने दें तो ही उसमें कुछ डालें, धुआँ हो जाता है उसमें हल्का सा तेल में। तब हमारा तेल अब अच्छे तरीके से गर्म हो गया था। अब हमने जो बारीक प्याज काटा था उसे हमने डाल दिया है। उसे हम दो तीन मिनट तक हल्का लाल होने तक पकाएँगे। अब हमने उसमें जो बारीक हमने पीसा था प्याज वो डाल दिए हैं। और इधर अब हम इसे भी चने को जो हमने उबाल कर रखा है उसे भी हम हल्का दरदरा पीस लेंगे। बहुत बारीक नहीं करना है, इसे भी हमें दरदरा ही पीसना है। और कुछ चने को हमने छोड़ दिया है, ये चने को हम ऊपर ग्रेवी जब हमारा बनने लगेगा तब हम डालेंगे। इधर हमने मसाले में डाल दिया है एक चम्मच हल्दी, जीरा पाउडर, दो दो चम्मच धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और गरम मसाला।
और स्वाद के अनुसार नमक। इसे हम दो तीन मिनट तक अच्छे तरीके से फ्राई करेंगे, तब तक फ्राई करेंगे जब तक ये तेल ना छोड़ने लगे। दो तीन मिनट में फ्राई हो जाता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है इसमें। हमने टमाटर भी इसी में मिक्स कर दिया है। अब ये देखिए हमने जो चने को पीसा है, उस चने को भी हम इसमें अब मिक्स करके अब एक दो मिनट तक इसे भी हम पका लेंगे। अच्छे से फ्राई कर लेते हैं इसे। ये बहुत ही आसान है और बहुत ही जल्दी से बन जाता है ये रेसिपी और खाने में भी बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अब हमने जो चने को थोड़ा सा बचा कर रखा था, वो अब हम इसमें मिक्स कर देंगे और इसे भी अब अच्छे तरीके से हम मिला लेते हैं। अब इसमें हमें जितना ग्रेवी गाढ़ा रखना है, उतना ही हम पानी मिक्स करेंगे। रोटी के साथ, नान के साथ खाना है आपको तो आप कम पानी मिलाएँ। हमें चावल के साथ खाना है, इसलिए हम थोड़ा ज़्यादा पानी मिक्स कर रहे हैं। अब इसमें दो चम्मच ऊपर से हम देसी घी डालकर इसे ढककर एक दो मिनट तक हम इसे उबाल आने तक हम पकने छोड़ देंगे। ऊपर से देसी घी डालने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। ऊपर से फिर हम इसमें धनिया पत्ती भी डाल सकते हैं, मेरे पास नहीं है आज, इसलिए हमने नहीं डाला है, आप लोग डाल सकते हैं। ये मेरा तब तक बन रहा है चने का निमोना, तब तक हम इधर चोखा तैयार कर लेते हैं आलू का, सिंपल चोखा, फ़ोरन वाला, लाल और लाल मिर्च का और जीरे का तड़का लगाकर। इसे अच्छे तरीके से हमने मैश कर लिया है आलू को और अब तब तक हम इसे फ़ौरन इसका तैयार कर लेते हैं। इधर हमने डब्बू में दो चम्मच छोटा चम्मच से सरसों का तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। इसमें आधा छोटा चम्मच हमने जीरा डाला और दो छोटा लाल मिर्च डाल लिया। अब इसे हम अच्छे तरीके से पका लेंगे। हल्का ब्राउन होने तक हम पका लेते हैं। इधर हमने आलू में तब तक स्वाद के अनुसार नमक डाल दिया। हमारा मिर्ची और जीरा पक चुका है। अब इसे हम गरम गरम ही आलू के ऊपर इस तरीके से डाल देंगे।
अब इसे ठंडा होने के बाद इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स करके इस तरीके हमने चोखा बना लिया है। आलू का चोखा सिंपल सा। इधर हमने तब तक चावल बना लिया था, सिंपल चावल। और ये देखिए चावल भी बनकर तैयार हो चुका है। अब हम इसे सर्व करेंगे। चावल, निमोना, चोखा और रोटी। बड़ा ही मज़ा लगता है इसे खाने में। आप लोग इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। मेरा वीडियो आपको कैसा लगा आप ज़रूर कमेंट करके बताएँ। मेरे वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और हम ऐसे ही वीडियो और बनाकर आपके सामने लेकर आएँगे। तब तक के लिए बाय बाय, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you watching for my video, enjoy.